Hello everyone, good morning, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब? आशा है कि आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मज़े में होंगे। हम भी भाई बढ़िया हैं। तो भाई सुबह का टाइम है, सुबह के बजे हुए हैं साढ़े दस, आप देख सकते हो। और मेरे घर की हालत बहुत बिखरी हुई है, बच्चों ने मतलब बहुत बुरा हाल कर रखा है। और कुछ मैंने कर दिया, क्यों खाना वाना बनाया तो किचन की कुछ नक्शा मैंने थोड़ा चेंज कर दिया है उसका, तभी उसको संवारना है तो उसमें टाइम लगेगा भी। तो यहाँ पे मेरे बच्चे भी मैंने बिठा दिया इनको आराम से बेड पे, और ये अपना राइम्स को एंजॉय कर रहे हैं। आलू कच्चा आलू बेटा कहाँ गए थे, और ये अभी आराम से बैठ के देख रहे हैं। और ये मेरी बेटी है ना, इतना देखती है देखती है दो या तीन मिनट के लिए, लेकिन जब इसको ये होता है भाई यहाँ से भग लो, मतलब ये कभी इधर उधर कभी उधर जाने लग जाती है, तो इसका थोड़ा सा ना बेड से गिरने का थोड़ा डर रहता है। तो मैं इसको ना अकेला बिल्कुल नहीं छोड़ती बेड पे। ये दो तीन बार ना गिर चुकी है, तो अब थोड़ा डर सा लगता है। तो अभी ये यहाँ पे बैठे हैं और मेरा बेटा बिल्कुल भी नहीं छोड़ता ये अपने अंगूठे पीने की आदत। तो मैं अभी लेके आई हूँ इसके लिए कुछ जुगाड़। अभी इसके हाथों को मैं बांधूंगी। तो ये बंधवा तो बिल्कुल शौक से लेता है। पहले तो ये बहुत रोता था, भाई मत बांधो मत बांधो, अब तो बोलेगा हाँ मम्मी ले बांध दो, मतलब बहुत खुश होकर बंधवाता, फिर थोड़ा सा हंसेगा भाई मस्का लगाने के लिए। अब इसको ना मतलब मस्का सा लगाना आ गया, मतलब मम्मी को मतलब बातों में लगा लेता है, फिर एक बाद में प्यार कर देता है, अभी हाँ मम्मी डांट नहीं लगाएगी कुछ भी गलती कर दूँ, बस इसका तो अभी यही है। <laughs> मतलब बच्चे तो मासूम होते हैं, नटखट होते हैं, मतलब अब इसकी ना शरारतें बढ़ चुकी है। लेकिन बच्चे जैसे जैसे दो से तीन साल के बीच में होते हैं बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं। बहुत सुना है मैंने भी, मतलब दो से तीन साल तक बच्चे ना बहुत ज़्यादा ज़िद्दी करते हैं, तो हमें उनका थोड़ा सा ध्यान रखना होता है, क्यों उनको जो चीज़ चाहिए चाहिए ही होती है, वरना वे नीचे मतलब फर्श पे लेट जाते हैं। तो उनकी ये मतलब नेचुरली ही होता है, ये नहीं है कि हमारे बच्चे ही ऐसे ज़िद करते हैं, मतलब मोस्टली सबके बच्चे ही ऐसे ज़िद करते हैं ऐसे। तो भाई मैंने उनको वहाँ पे बैठा दिया है आराम से, और मैं अपना आ गई थी यहाँ पे अब किचन में। मेरी ना आज तबीयत थोड़ी ढीली थी, बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था काम करने का मेरा, बस भाई करना तो था ही, वरना तो ऐसे ही बिखरा रहता है सारा। तो मैं अपनी गुड़िया को भी मतलब बाहर ले आई थी, मैंने बाहर फर्श पे बिठाया उसको नीचे, और मैं अपना लग गई थी काम पे। तो सोच रही थी भाई क्या करूँ क्या करूँ, तो सबसे पहले तो मेरे को भी दूध करना था गर्म, और मैंने दूध को रख दिया था भाई गैस पे गर्म होने के लिए, और बर्तन भी करने थे साफ़। हिम्मत नहीं थी लेकिन करना था, बस लग पड़ी थी, धीरे धीरे ही कर रही थी। वैसे इसमें मैंने थोड़ा सा फास्ट करके दिखा दिया आप लोगों को, वरना तो मैं बिल्कुल आराम आराम से कर रही थी। आज तो ना मेरे को सारा काम करने में दस साढ़े दस बजे लगी थी, लेकिन मैं डेढ़ बजे फ्री हुई थी। मतलब इस काम को मैं एक घंटा भी नहीं लगाती थी, एक से सवा घंटे के बीच में, लेकिन अब आज देखो कितना ज़्यादा टाइम लग गया। मतलब बोलते हैं ना भाई तबीयत ख़राब हो ये थोड़ा ना भी कोई हमारा काम करने के लिए आएगा, करना तो हमको है ही है, फिर भी चलो भाई करती है यहाँ पे। फिर मैंने अपना फटाफट से गैस पे दूध रखा और जो मेरे बर्तन थे सारे सिंक मेरी बहुत भरी भरी हुई रखी थी बिल्कुल, तो मैंने फटाफट से सारे बर्तनों को यहाँ पे क्लीन किया। और मैं बार बार है ना अपनी बेटी को भी देख रही थी कि वो फर्श पे खेल रही है, वो बीच बीच में खेल रही थी, रो रही थी, तो मेरे को ये लग रहा था भी मैं फटाफट से अपने बर्तन साफ़ कर लूँ ताकि वो अपना खेल ले, लेकिन ये मानने वाली है नहीं थी। ये मतलब बार बार आके मेरा पजामा पकड़ने लग जाती है, मम्मा मम्मा मम्मा। तो फिर मैंने इसको स्लेब पे ही बैठाया। स्लेब पे बैठने के बाद है ना तो इसको ये हो जाता हाँ अभी मम्मी के पास हो तब तो ये खेल लेती है। स्लेब पे पहले ये जगह मेरे बेटे की थी और अब इस ये जगह मेरी बेटी ने ले ली है। मतलब पहले वो यहीं पे ही बैठता था मम्मी के पास ही। मैं कुछ भी काम करूँ, खाना वाना बनाऊँ तो बस इनकी यही जगह फिक्स थी और अब ये मेरी बेटी यहाँ पे ऐसे ही बैठती है। चलो भाई यहाँ पे बातों बातों में ही मेरे सारे बर्तन यहाँ पे साफ़ हो गए थे। तो सुबह के टाइम आज मेरे हस्बैंड सब्ज़ी लेके आए थे और अब यहाँ पे बारी आती है मेरी सब्जियों की। मैंने अपने बर्तनों को भी फटाफट से धो लिया था और फिर मैंने अपनी सब्जियों को भी फटाफट से यहाँ पे धो के रख दिया था ताकि ये मतलब पानी निकल जाए, तब ये सूख जाएगी तो, तो मैं इनको फ्रीज़ में रख दूँगी। और यहाँ पे मैंने अपनी बेटी को गोदी में ले लिया था, ये रोने लग जाती है, पता नहीं क्या हो जाता है इसको। तो मैंने सोचा चलो भाई इसको थोड़ा सा टहला लेती हूँ, तो ये मानने वाली है नहीं थी। मैं सोच रही थी सो जाएगी, लेकिन मतलब जब बेटा जगता हो या टीवी देखता तो ये बिल्कुल नहीं सोती, चाहे बेशक से इसको कितनी भी नींद आए, लेकिन ये सोती नहीं है बिल्कुल भी। तो मैंने फिर दोबारा से मतलब उसको उसके भैया के पास ही बैठा दिया। बस ये होता है कि बैठा तो देती हूँ, बीच बीच में ना जाके देख के आना होता है उसको भी, वो किनारे पे तो ना आ गई हो। खेल तो लेती है, जैसे एक तो खिलौने दे देती हूँ ना तो वो खेल लेती है, लेकिन जल्दी ही उसका ना मन भर जाता है, तो जल्दी से मतलब उनको फेंक के देती है और अपना इधर उधर फिर दोबारा से घूमने लग जाती है। तो मैं उसको वहाँ बैठाया आई थी और आ गई थी अपना बाहर, जो बच्चों ने सामान बिखेर रखा था ये कुछ कुछ मैंने भी प्रेस किए थे, कुछ मैं बिखेर देती हूँ, मैं भी कुछ बच्चों की तरह ही होने लग गई हूँ। बस सारा दिन <laughs> ये नहीं है वही फटाफट से काम समेट लूँ बस। एक तो पता नहीं क्या हो गया है, हफ्ता सारा हो गया, मतलब चार पाँच दिन से ना बहुत ज़्यादा दर्द रहता है हाथों पैरों में, तो बिल्कुल भी मन ही नहीं करता काम करने का। बस ये होता है कि धीरे धीरे करती रहूँ। खड़ी हूँ तो खड़े खड़े तो भी कितना भी काम करवा लो, अगर मैं बैठ गई ना खड़े होना बहुत मुश्किल हो जाता मुझसे, बिल्कुल भी नहीं खड़े हो जाता। तो फिर मैं लग गई थी भाई अपना थोड़ा सा काम करने में। ये सारा सामान बिखरा पड़ा था तो मैंने उठाया फटाफट से उनको रखा। और है ना, हम अगर जैसे कोई बड़ा काम करते हैं तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मतलब लिमिटेड ही लगता है। लेकिन जब हम छोटा छोटा काम करते हैं ना, छोटी छोटी चीज़ों को साफ़ करना है, छोटा छोटा कुछ भी काम, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो यहाँ पे भाई ये कुछ सामान इधर उधर हो जाता है, डेली ही होता है ये तो मेरे घर में नहीं मतलब सब लगभग सबके घर में ही मतलब यही होता है। तो मैं अपना भाई लग गई थी अपना काम करने में, क्यों सुबह के टाइम जो चीज़ चाहिए होती है वो फटाफट से लेती है, हम फिर वहाँ पे वापस नहीं रख पाते, तो मतलब वो ऐसे ही रखी रहती है। तो फिर उनको अपना लगाया फटाफट से और फिर मैं अपना लग गई थी भी झाड़ू लगाने में। फिर मैंने अपनी फटाफट से यहाँ झाड़ू लगाई और झाड़ू लगाते वक्त भी मतलब बैठना उठना होना बड़ा मुश्किल हो जाता है, पता नहीं क्या हो रहा है मेरे को तो ये खुद नहीं समझ में आ रहा भाई मेरे को हो क्या गया। अच्छी बच्ची ठीक थी। तो यहाँ पे फिर मैंने फटाफट से झाड़ू लगा ली थी और साथ साथ में मैं अपने बच्चों से भी बातें कर रही थी, उनको भी देख रही थी भाई, तो वो भी मतलब अपना बैठे थे आराम से। तो मैंने यहाँ पे सारी झाड़ू लगा ली थी। और यहाँ पे झाड़ू वगैरह लगाने के बाद अब बारी आती है मेरी सब्जियों की। लेकिन अभी इन सब्जियों में ना पानी सूखा ही नहीं था, थोड़ी थोड़ी मतलब गोभी के अंदर ही पानी था, बाकी तो सूख गई थी। लेकिन गोभी को फिर मैंने अच्छे से झाड़ के मतलब फिर उसको रख दिया था भाई फ्रिज में। सारी सब्जियों को मैंने एक एक करके फ्रिज में रख दिया था और मेरा दूध भी अच्छे से बॉयल हो गया था, तो उसको भी मैंने साइड में जो टेबल थी उसको ऊपर रख दिया ताकि वो ठंडा हो जाए। जब वो ठंडा हो जाएगा तो मैं उसको फ्रिज में रखूँगी। और साथ ही साथ जो मेरे बर्तन फैले हुए थे उनको भी मैंने फटाफट से अरेंज कर दिया था। और थोड़ा सा ना मेरे गैस पे थोड़ा सा दूध निकल गया था, तो मैंने सोचा चलो भाई गैस को साफ़ तो करना है ही है, तो फिर मैंने ना पानी के साथ ही इसको लग गई थी मैं साफ़ करने के लिए। और तो उससे पहले मेरी सब्ज़ी रखी थी आज, तो मैंने सोचा चलो भाई सब्ज़ी को भी थोड़ा सा कटोरी में अलग कटोरी में निकाल के रख देती हूँ ताकि जो बर्तन है ना फिर वो धुल जाए। तो देखो दोबारा से फिर मतलब सिंक फटाफट से भर ही जाती है। अब ये थोड़ा सा मेरा गैस के बर्तन हो गए, तवा चिमटा ये अलग से साफ़ करती हूँ मैं। तो अब फिर दोबारा से मतलब मेरी सिंक भर गई है। और साथ ही साथ यहाँ पे मेरा बेटा आ गया अभी बोतल देने के लिए, बोला मम्मा दूध दे दो दूध दे दो। मैं कहा चलो भाई देती हूँ बेटा, बैठ अभी आराम से, अभी दूध गर्म है। तो मैंने फटाफट से यहाँ पे अपने स्लेब काउंटर को यहाँ पे क्लीन कर लिया है। और स्लेब काउंटर को साफ़ करने के बाद जो मेरे बर्तन थे मैं उनको भी फटाफट से धोने लग गई थी, लेकिन फिर से दोबारा से भी, भी मेरी बेटी रोने लग गई थी। तो मैं उसको बातों में लगा रही थी भी मान जा मान जा, रो मत रो मत, लेकिन ये कहाँ मानने वाली है, बस इसको तो मम्मा के पास ही आना है। तो मैंने दोबारा से भी इसको यहीं पे ही बैठाया। कुछ ये सोने के लिए भी रो रही थी, लेकिन तब जब तक मैं इसके साथ ना लेटूँ ना तब तक मैं इसके साथ ना सोऊं, तो इसको भी ये नहीं होता कि मम्मा मैं सो जाऊं, बस इसको ये होता है मैं मम्मी को भी साथ में सुलाना है ताकि मम्मी भी आराम कर ले। तो भाई ये मेरे साथ सोती है, इतना मैं लगी रहती ना इतना ये बिल्कुल नहीं सोती, बस ऐसे ही थोड़ी सी चिड़चिड़ी रोने लग जाती है।
तो भाई यहाँ पे मैंने अपना फटाफट से सारा काम कर लिया था और बेटे को भी मैंने अपना दूध दे दिया था फटाफट से। क्यों दूध थोड़ा सा ज़्यादा गर्म था तो मैंने पहले उसको थोड़ा ठंडा किया। ठंडा होने में भी टाइम लग जाता है, एकदम से नहीं होता और ठंडा तो फटाफट से मैंने इसको ठंडा किया और साथ में थोड़ी सी यहाँ पे बेटे के साथ भी मस्ती कर ली फिर।
Mummy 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 mummy.
हाँ बेटा, दे रही हूँ बेटा, ठंडा हो रहा है मेरी बच्ची। जैसे ना इसको अकेले छोड़ देती हूँ ना, इसका मन बिल्कुल भी नहीं लगता, बस इसको यही रहता है कि कोई मेरे पास हो, कोई मुझसे बातें करे ताकि मैं भी बातें कर लूँ उनके साथ। बस इसका तो यही है मतलब अकेला है, इसका भी मन नहीं लगता, भी अकेला तो हम सबका, किसी का भी, बड़ों का भी मन नहीं करता तो इसका तो कैसे लगेगा। तो यहाँ पे बैठी थी और मैंने भाई बेटे का दूध भी ठंडा हो गया था तो मैंने उसको अपना दूध दे दिया था और ये यहाँ पे लगी थी। तो यहाँ पे मेरा किचन का काम लगभग सारा मोस्टली कंप्लीट हो ही गया था। तो और जो मतलब सामान बिखरा हुआ था वो भी मैंने अपना संगवा लिया था। सिर्फ मेरी यहाँ पे अब रहती थी, झाड़ू भी मैंने लगा ली थी, सिर्फ मेरा आज यहाँ पे पोछा रहता था। तो सब कुछ किचन साफ़ करने के बाद अब बारी आती है मेरे यहाँ पे पोछे लगाने की, वही लगाऊँगी अब मैं। और ये साथ साथ में ना रो भी रही थी, अगर बच्चा रोता है तो कुछ भी मतलब ना तो काम में मन लगता और ना ही बच्चे के साथ भाई ये भी होता भी फटाफट से काम भी कर ले और बच्चा भी रोता है तो देखा तो नहीं जाता। लेकिन ये बार बार से ऐसे ही मतलब रो रही थी, पता नहीं इसको क्या हो जाता है, कई बार ऐसे ही रोती रहती है ये। और मैंने यहाँ पे भी फटाफट से अपनी सिंक को भी साफ़ कर लिया था। क्यों? मैं इसको सुलाने से पहले इसके साथ थोड़ी सी मस्ती करती हूँ ताकि इसको अच्छे से नींद आए। और मतलब रो रही थी ना तो मेरे को समझ आ गया था भाई इसका कुछ सोने का भी टाइम था, तो ये कुछ इसलिए भी यहाँ पे थोड़ी सी चिड़चिड़ी हो गई थी। तो मैंने सोचा चलो इसको पहले नहला देती हूँ। नहाने के बाद बच्चा ना मतलब थोड़ा सा लंबा सो जाता है, दो ढाई घंटे के करीब, वरना तो ये मतलब एक घंटे में या पच्चीस तीस मिनट में उठ लेती है। तो मैं यहाँ पे आ गई थी इसको नहलाने के लिए। तो मैं इसको यहाँ पे ही मतलब सिंक में ही नहलाती हूँ। ये मतलब यहाँ पे भी खुश हो गई नहा लेती है। तो पता है पहले बाथरूम में बैठो, टोपी लो, बाल्टी लो, बहुत बड़ा सा झंझट सा हो जाता है, मतलब काम ज़्यादा थोड़ा सा बिखर जाता है। तो यहाँ पे भी ये काफ़ी अच्छे से नहा लेती है आराम से बैठ के। अभी छोटी है तो नहा लेती है, बेटा भी मतलब यहाँ पे खुश होकर नहाता था। अब तो ये जैसे बाथरूम में ही नहाता है, जैसे बड़ा हो गया है।
तो बड़े होके तो नहाना ही है, इतना छोटे हैं भाई, यही मस्ती है, ज़िंदगी है, इसको एंजॉय करके जीना चाहिए, ज़िंदगी दोबारा दोबारा नहीं मिलती। <laughs> और बच्चे मतलब टाइम के साथ कब बड़े हो जाए कुछ नहीं पता लगता, इसलिए अपने बच्चों के साथ भाई अच्छे से मस्ती के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए, because ये टाइम ही है जो दोबारा नहीं आता। तो इसलिए यहाँ पे कुछ हमारी यहाँ पे मस्ती चल रही थी। और जब भी मैं अपनी बेटी को नहलाती हूँ ना तो मेरा बेटा ज़रूर आता है। तो आज वो अपना राइम्स में बिज़ी था, लेकिन उसको नहीं पता था भी दीदी नहा रही है। जैसे ही उसको पता लगा भी दीदी नहा रही है, वो फटाफट से आया, दीदी दीदी करता।
दीदी।
और साथ ही ना ये भी अपने भैया को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, जैसे मतलब उसको आते ही पानी चलाना होता है, और ये भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। हाँ मतलब मस्ती करती है ये भी साथ में ही।
<laughs>
और यहाँ पे नहाने के बाद थोड़ी सी मस्ती करने के बाद दूध पी लिया था इसने। तो दूध पीने के बाद भाई मैंने बोला था ना ये सोएगी तो इसका टाइम ही होता है, फिक्स टाइम होता है बच्चों का। और माँ को तो पता लग जाता है भी बच्चा अब सोने वाला है, किस वजह से रो रहा है। तो अब मेरे को तो पता ही था ये सोने के लिए रो रही है, तो मैंने इसको लेटा दिया था, अब ये सोएगी। तो मेरे को ना, मेरे को भी भूख लग गई थी। तो सो गाइस आप भी आइए और खाइए मेरे साथ खाना जी, जिसको भूख लगी है भाई बहुत ज़ोर से भूख लगी है। हम हम मिलते हैं थोड़ी देर में आपसे खाना खाने के बाद। अब बच्चों को ना खाना खिलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है भाई। और जैसे ही एक तो इसका ये आज इसने ना मॉर्निंग में फ्रेश नहीं हुआ था, लेकिन ये मॉर्निंग में वैसे उठते ही फ्रेश हो जाता है, लेकिन जिस दिन नहीं फ्रेश होता ना उस दिन मैं खाना बैठती हूँ तो इसकी तभी पी आती है। बहुत बार ये मेरे साथ ऐसा ही करता है, तो मतलब ना खाने में मज़ा आता है ना मतलब कुछ नहीं, बस सारे मूड ये होता भी खाना तो हो मतलब जो आराम से बैठ के हम खा ले, लेकिन ये कुछ नहीं करने देता। बस ऐसी ही ज़िंदगी चल रही है अब तो, लेकिन जैसे भी ये मज़े में कट रही है। तो अभी यहाँ पे खाना वाना खाने के बाद अपनी यहाँ पे बारी आती है। नीचे से भी आज मैंने झाड़ू पोछा नहीं किया था, क्यों? एक तो भाई मैं यहाँ पे आज मतलब आठ बजे उठी थी, और मतलब उठते ही मेरे को ये था ना भाई अपने हस्बैंड के लिए अपना टिफ़िन लगा दूँ फटाफट से, वरना फिर वो लेट हो जाएगी। तो वरना खाना वाना बनाने में टाइम थोड़ा लग गया था, तो आराम आराम से किया था सब, तो साढ़े दस बज गए थे, तो मैं थोड़ा लेट ही चल रही थी आज। तो फिर यहाँ पे फिर मैं आराम आराम से सब सारा काम अपना ऊपर का निपटा के खा पी के तब उसके बाद मैं अपना नीचे आई हूँ।
नीचे आई सब साढ़े बारह का टाइम हो गया था तो मैंने फटाफट से यहाँ पे झाड़ू लगाई, फिर अपना पोछा लगाया तो यहाँ पे भी, भी थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और जैसे बैठी हूँ तो बैठे बैठे ही मेरे से काम होएगा, खड़े होना मेरे लिए मैंने बताया था ना आप लोगों को मुश्किल हो जाता है, पता नहीं मेरे गोड्डों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है। तो मैंने यहाँ पे भी फटाफट से झाड़ू लगा ली थी और उसके बाद अपना वही पोछा लगा लिया था। और मेरा बेटा यहाँ पे अभी, बेटी तो मैंने ऊपर सुलाया ही थी, क्यों वो भी सोएगी, क्यों नहाने के बाद वो थोड़ा सो जाती है अच्छे से। तो मैं अपने बेटे को यहाँ पे नीचे ले आई थी कि उसको भी सुला रही थी, लेकिन वो सोया ही नहीं, इसलिए मेरा आधा पौना घंटा ना उसको सुलाने में वेस्ट हो गया ना तो वो सोया। बस ये था, साथ में थोड़ी सी देर मैं भी लेट गई थी लेकिन उसके साथ। तो यहाँ पे अब मैं उसको नीचे ले आई थी। बस उस घर पे अगर ये रहता है ना तो इसका कुछ काम नहीं है, बस इसको ये होता है या तो फ़ोन दे दो मम्मी या फिर टीवी। मतलब गुस्सा भी उठ जाता है बहुत बार, तो मानता भी तो नहीं, थोड़ा ज़िद्दी भी तो हो गया, मैंने आप लोगों को बताया था। और यहाँ पे मैं भी पोछा लगाती हूँ फिनाइल का, तो मैंने आज बैठ के नहीं लगाया, तो मेरे पास ये खड़ी वाला भी पोछा है, तो मैंने सोचा चलो भैया आज इसके साथ ही लगा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पे आज इसके साथ ही फटाफट से अपने घर को क्लीन कर लिया था। सारा हमारा सारा काम करने के बाद लास्ट में मैंने थोड़ा सा अपना बाथरूम को भी थोड़ा सा भाई साफ़ कर दिया था। और यहाँ पे अब मैं अपने बेटों को लेके जाऊँगी ऊपर ताकि ये थोड़ी देर सो जाए, साथ में मैं भी इसके साथ लेट जाऊँ। और जैसे ही मैं इसको ऊपर लेके आई भी ताकि ये सो जाए, लेकिन ऊपर आके देखा तो भाई मेरी बेटी उठ चुकी थी। अब यहाँ पे मेरे बेटे का सोने का टाइम है, लेकिन अब मेरी बेटी उठ गई है। तो मेरे साथ भैया ऐसे ही होता है, एक सोता है तो एक जगता है, एक जगता है तो दूसरा सोता है। मैं तो बिल्कुल नहीं सो पाती, बस इनको ही संभालने में, घर का काम संभालने में लगी रहती हूँ। और बड़ी मेहनत के बाद यहाँ पे मेरा बेटा सो गया था और <laughs> मेरी बेटी यहाँ पे भाई शरारत कर रही थी। तो भाई मैंने सोचा चलो भाई क्यों ना इसके साथ भी थोड़ी सी यहाँ पे शरारत कर ली जाए। तो मेरी कुछ तबीयत सी बोला था ना मैंने डाउन चल रही है, तो कल मैं ना डॉक्टर से दवाई लेके आई थी, तो उन्होंने ये मेरे को दवाई दी थी और एक पाउडर का डब्बा दिया था, भाई ये पीना है आपको, और ये दवाई दी थी। भाई बोले भाई थोड़ी सी खून की या मतलब जो वीकनेस है जो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। क्यों एक तो बच्चे थोड़ा सा दूध पीते हैं तो उस वजह से भी थोड़ी सी वीकनेस आ जाती है, और मतलब सारा दिन लगे रहो, पता नहीं जैसे काम करती हूँ ना आंखों के आगे अंधेरा आ जाता है। दूध भी पीती हूँ, ये नहीं है कि दूध नहीं पीती पीती हूँ, फिर भी पता नहीं इतनी ज़्यादा कमजोरी कैसे आ गई एकदम से, कुछ नहीं मेरे को समझ में आ रहा। तो यहाँ पे मैंने अपनी फटाफट से यहाँ पे अपनी भाई दवाई ले ली थी। तो इन्होंने बोला था भाई पानी के साथ लेनी, ऐसे ही पीनी है, तो पता नहीं इसका कुछ टेस्ट भी थोड़ा सा अलग था, फिर लेनी तो थी, फिर मैंने फटाफट से भी अपनी दवाई यहाँ पे ले ली थी। और लास्ट में यहाँ पे मैंने अपनी बेटी के साथ ही मस्ती कर ली थी, क्यों ये तब सोने वाले नहीं थी तो इसको तो संभालना था ही। थोड़ी सी यहाँ पे मस्ती वगैरह करने के बाद यहाँ पे मैं अब अपनी वीडियो को भी देती हूँ विराम, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी है। तो यहाँ पे मैंने अपनी बेटी को थोड़ा सा मस्ती करने के बाद मैं इस वीडियो को यहीं पे रोकती हूँ। सो गाइज़ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ में एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अब मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ।
तब तक के लिए bye bye take care have a nice day Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।
ले। बंदरिया। ए मानी।